कहते हैं स्टार्टिंग में pavbhaji स्टार्ट करने वाले बॉम्बे वाले हैं और बॉम्बे में pavbhaji की स्टार्ट हुई थी मिल से, जहाँ पे मिल के कारीगर रोज कोई ना कोई सब्जी लेके आते थे, कोई आलू लाता था, कोई प्याज लाता था, कोई भिंडी लाता था और उन सबको मिक्स करके एक भाजी बनाई जाती थी जिसको वो pavbhaji कहते थे। और पास ही में जो बेकरी रहती थी वहां से पाव लेके उसके साथ में खाते थे और वहां से शुरुआत हुई pavbhaji की और उसके बाद में ये चली आ रही है और अलग-अलग स्टेट में अलग-अलग तरह से बनाई जाती है pavbhaji. जहाँ पे सूरत में एक अंकल बनाते हैं बहुत ही स्पेशली pavbhaji जिसको सूरती pavbhaji कहा जाता है और यहाँ पे रोज की 200 से 500 किलो pavbhaji बनती है और बिकती है और लोग लाइन लगा लगा के और प्लस ऑर्डर दे दे के जहाँ पे फेस्टिवल हो, त्योहार हो और लोग कोई भी फंक्शन हो यहाँ पे ऑर्डर दे के स्पेशली pavbhaji बनाते हैं। भाई वहां जब मैं पहुंचा ना तो ऑलरेडी उनके ऑर्डर्स चल रहे थे, जहाँ पे 200 किलो के ऑर्डर तो ऑलरेडी चले ही थे। और वहां पे देखिए मसाला इनका ऑलरेडी बना के लाते हैं घर से, जिसमें आलू टमाटर और जो भी मिक्स वेजिटेबल्स रहते हैं वो डाल के लाते हैं और उनको तवे पे बढ़िया से क्रश किया जाता है और ह्यूज क्वांटिटी में ही यहाँ पे मेकिंग होती है। यहाँ पे 1 किलो 2 किलो वैसी मेकिंग नहीं, पाँच पाँच दस दस किलो पंद्रह किलो बीस बीस किलो एक साथ में मेकिंग होती है। और टेस्ट आप भले 1 किलो का खाओ चाहे 10 किलो का खाओ, आपको टेस्ट एक जैसा ही मिलने वाला है। और यहाँ पे देखिए क्वांटिटी ह्यूज क्वांटिटी में ही मेकिंग हो रही थी और कंटिन्यूसली इनका हाथ चले ही जा रहा था और ऑलमोस्ट इन्होंने जितना भी बैटर था वो क्रॉस कर लिया था। उसके बाद में इसकी जो भाजी का मसाला तैयार करना था, अभी होगा इसका मेकिंग मसाले की। तो बने रहिए अपने साथ में, देखिए इनकी कैसे होती है मसाले की मेकिंग। और ये pavbhaji बॉम्बे की pavbhaji से बहुत ही डिफरेंट है, बहुत ही अलग टेस्ट देती है। अगर आप एक बार ये वाली भाजी खा लोगे ना तो आपको टेस्ट मुंह का एकदम से चेंज हो जाएगा और फिर यही खाना पड़ेगा, वैसा वाला टेस्ट है। तो इसमें अभी ले लिया गया है बढ़िया सा ऑयल। अब इसमें इनकी स्पेशली ग्रीन चटनी डाली जाएगी और जितने भी ये मसाले डालते हैं ना होममेड डालते हैं और जो भी खड़े मसालों से इसका जो तड़का लगेगा ना भाई वो तो एकदम लाजवाब रहने वाला है। तो बने रहिए लास्ट तक, आपको देखने को मिलेगा इसका स्पेशल खड़े मसालों का तड़का जो कि और किसी pavbhaji में नहीं लगाया जाता है। तो इसमें डालते हैं ये 3 तरह की चटनी, जिसमें ये देखिए पहले आ गई फर्स्ट वाली चटनी। तो 3 तरह की चटनी भाई मैंने तो कहीं नहीं देखा था कि जहां पे इतनी सारी चटनी डाली जाती है। और ये देखिए भाई एकदम लाल मिर्च वाली स्पेशली चटनी, जिससे स्पाइसी लेवल हाई हो जाता है। बट इसमें आपको ना ही स्पाइसी लगेगा ना ही तीखा, एकदम मिक्स फ्लेवर लगेगा और बहुत ही बढ़िया टेस्ट आने वाला है। तो ये देखिए तीनों ही चटनी आ गई थी ऑलमोस्ट इनकी, येलो रेड एंड ग्रीन। और चटनी आने के बाद में इसको फिर से 5 से 10 मिनट पकाया जाता है। यहाँ पे प्रोसेस बहुत ही लंबा होता है। अगर आप यहाँ पे pavbhaji खाने जा रहे हो तो टाइम निकाल के ही जाइएगा, क्योंकि ये टेस्ट के साथ में कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं करते हैं। अगर टेस्ट चाहिए तो आपको वेट करना ही पड़ेगा, क्योंकि इनका बनाने का प्रोसेस एकदम स्लो है और एकदम हल्की आंच पे पकाया जाता है। अभी ऐड किया जा रहा है नमक, ताकि ये बढ़िया से पक जाए और इसमें जो नमक का टेस्ट है वो बढ़िया से ऐड हो जाए। और इसमें अब ऐड हो गए इनके मसाले, जो सूखे मसाले हैं वो आना स्टार्ट हो चुके हैं। तो ये आ गया इसका रेड मिर्च, ये इनका मसाला।
गरम मसाला और इसके बाद में इसमें डाला जाएगा pavbhaji का स्पेशली मसाला। और जितने भी मसाले डाले जा रहे हैं सूखे, ये खुद घर पे ला के पिसवा के फिर डालते हैं, ताकि जो उसका टेस्ट रहे वो जो ओरिजिनल टेस्ट रहे ना वैसा ही आए। बाकी जो दूसरे टेस्ट रहते हैं उसमें से ऑयल निकाल लिया जाता है तो उसका टेस्ट निकल जाता है, बट यहाँ पे जो टेस्ट रहेगा वो ओरिजिनल ही आएगा। इसमें अभी ऐड किया गया है ग्रीन धनिया, और ग्रीन धनिया ऐड करने के बाद में इसको बढ़िया से मिक्स कर लिया जाएगा और मसालों को फिर से 15 से 20 मिनट और पकाया जाएगा ताकि वो बढ़िया से पक जाए, ताकि उसका कच्चापन है वो दूर हो जाए और फिर वो भाजी के साथ में मिक्स हो जाए। अब ऐड किया जा रहा है पानी ताकि भाजी के साथ में मसालों को पूरी तरीके से मिक्स कर लिया जाए। तो भाई देखिए कितनी ही बड़ी ये तवा है और तवा इतना हैवी है कि इसको दो जन है ना उठा नहीं पा रहे थे, इतना बड़ा तवा है। तो देखिए भाई कितना ही बढ़िया लग रहा था, ऐसे लग रहा था जैसे वॉल्केनो बना दिया हो और वॉल्केनो के अंदर एक pavbhaji बन रही हो, वैसा एकदम फीलिंग सी आ रही थी। तो देखिए बढ़िया सी उसको तैयार कर दिया गया है और अब जो भाजी बनाई गई थी उसको मसालों के साथ में मिक्स किया जा रहा है। तो उसको बढ़िया से मिक्स करेंगे और इसको मिक्स करने का भी प्रोसेस 10 से 15 मिनट का रहने वाला है, क्योंकि यहाँ पे कम से कम एक ये बड़ी भाजी बनने में आधे से पौना घंटा लग जाता है, क्योंकि इनको टेस्ट से कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं करना है, जो टेस्ट रहेगा वही देना है और पहले से सालों से वही टेस्ट देते आ रहे हैं। और ये देखिए भाई ऑलमोस्ट दो लेवल खत्म हो चुके थे, दो pavbhaji के जो बर्तन भर भर के निकाल लिए गए थे। अभी ये लास्ट वाली लेयरिंग निकालने की तैयारी हो रही थी। तो देखिए पूरी बढ़िया से मसालेदार pavbhaji तैयार हो गई थी। और इसके बाद में भी अभी इसका एक स्टेज और बाकी रहता है, जो कि रहता है तड़के का। तो इसके बाद में ये pavbhaji बनने के बाद में इसमें ऐड किया जाने वाला है तड़का बढ़िया सा। तो देखिए भाई भाजी बन रही है, ऑलमोस्ट हल्की हल्की आंच पे पकाई जा रही है। तो ये देखिए भाई स्पेशली जो भाजी है सूरत की, वो pavbhaji ऑलमोस्ट रेडी हो चुकी थी और अब इसको निकाला जाएगा तीसरी बार बर्तन में। तो देखिए भाई कितना ही बड़ा बर्तन है और इतना हॉट स्टोरेज बर्तन रखा जाता है। इनको पता है कि यहाँ पे ऑलमोस्ट ऑर्डर चलते ही रहते हैं। ये भाजी जितनी भी बनी है वो तुरंत के तुरंत सेल हो जाने वाली है, क्योंकि ऑर्डर के इतने रहते हैं ना यहाँ पे कि तुरंत के तुरंत सेल हो ही जाती है। तो ये देखिए भाई क्या ही रंगत आई थी भाजी की भाई, उसकी जो खुशबू आ रही थी, जो उसकी फ्रेगनेंस आ रही थी ना, क्या ही लाजवाब आ रही थी, इतनी स्वादिष्ट लग रही थी ना कि आप समझो कि इसके पास में अगर आप खड़े हो ना तो आपको खाने की इच्छा होने ही वाली है। तो ये देखिए ऑलमोस्ट भाजी तैयार हो चुकी थी। अब बनने वाला था इसका स्पेशली तड़का। तो तड़के में पहले ऑयल ले लिया गया है, उसके बाद में उसमें ऐड किया गया है जीरा। अब इसमें खड़े मसाले डाले जाएंगे। तो ये डाल दिया गया है अभी दालचीनी। तो भाई ये आ गया इनका अजवाइन। तो भाई जो मसाले पड़ रहे थे ना उसकी खुशबू बहुत ही लाजवाब आ रही थी। और ये पत्ते, इस पत्ते को क्या कहते हैं वो आप मुझे कमेंट में जरूर बताइएगा। तो ये देखिए ये आ गया है कड़ी पत्ता। तो भाई इतने खड़े मसाले डालने के बाद में आप सोचिए उसका स्वाद क्या ही रहने वाला है। और उसका तड़का जो बनेगा भाई, ओहो, उसका स्वाद तो भाई हाई लेवल, एक्सट्रीम लेवल का रहेगा। और इसमें भी तीनों तरह की चटनी ऐड की जाने वाली है। तो पहली आ गई है, फर्स्ट आ गई, ये आ गई सेकंड वाली, and this is a third one. तो ये तीनों ही चटनी आ गई थी। अब इसमें एक से दो मसाले ऐड किए जाएंगे और इसमें लास्ट में ऐड की जाएगी कसूरी मेथी। भाई कितने ही खड़े मसाले और कितने ही मसालों से भरपूर रहने वाली ये भाजी। तो आपने कभी इस तरीके की मसालों वाली और तड़के वाली भाजी कभी खाई है तो मुझे कमेंट में जरूर बताइएगा कि भाई यहाँ पे मिलती है, मैं वहां पे भी जाके उस भाजी को जरूर से कवर करूंगा। पहले हम इस पे फोकस करते हैं। तो ये देखिए भाई कितनी बढ़िया रंगत आ रही थी और ये ऑलमोस्ट तड़का रेडी हो गया था पाँच से दस मिनट पकने के बाद। और उसको भी अभी ऐड कर लिया जाएगा भाजी के अंदर और उसके बाद में उसको मिक्स कर दिया जाएगा। और मिक्स करने के बाद में जितना भी ऑर्डर रहेगा उसको सेलिंग पे चला जाएगा। तो देखिए बढ़िया से उसको मिक्स किया जा रहा है और मिक्स होने के बाद में तो भाई क्या ही खुशबू आ गई थी। भाई आजू बाजू के लोग पूछने आ रहे थे मुझे कि भाई ये भाजी क्या बन रही है। मैं बोला भाई यहाँ पे ये रोज का प्रोसेस है और रोड से जो लोग निकलते हैं ना उनको वहां तक खुशबू पहुंच जाती है। तो ये ऑलमोस्ट हमारी प्लेट अब रेडी हो रही थी और अब मैं करने वाला था भाई इसको ट्राई। और ह्यूज क्वांटिटी में यहाँ पे मेकिंग होती है। तो देखिए भाई कितने ही बंस लगते हैं और ये बंस स्पेशली ये ऑर्डर से बनवाते हैं क्योंकि इनको जो भाजी बनी है उसके साथ में वही टेस्ट देना है जो इनके ब्रेड के साथ में मैच हो जाए। तो वैसा ही तैयार हो गया था। साथ में टमाटो का सैलेड देते हैं और ऑलमोस्ट हमारी प्लेट रेडी हो चुकी थी। मैंने ट्राई की थी, बहुत ही बढ़िया टेस्ट है। अगर आपने अभी तक सब जगह की pavbhaji खाई है तो एक बार ये अंकल की pavbhaji, सूरती pavbhaji ट्राई जरूर कीजिएगा।